नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, HPCL Rajasthan refinery limited that is a HRRL में यहाँ पर एग्ज़ाम हुआ था इंजीनियर की E वन और ई टू ग्रेड की। तो इसमें Electrical का पेपर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो 7 अगस्त को इसका पेपर हुआ था, आंसर की जारी कर दिया गया है। तो 2 से साढ़े चार बजे के बीच में एग्ज़ाम हुआ था। तो देखिए ये पेपर ध्यान से देखिए जो भी आगामी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि इसका पैटर्न था 17 क्वेश्चन था आपको English से रिलेटेड, उसके बाद 34 क्वेश्चन था इसमें aptitude से रिलेटेड, 34 क्वेश्चन था इसमें फिर Reasoning से रिलेटेड, और 85 क्वेश्चन था, 85 क्वेश्चन था डोमेन से यानी कि Electrical से। तो इस तरह का पेपर था इसमें। तो आप देख सकते हैं टोटल 170 नंबर का था, 170 क्वेश्चन का था। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो ये पेपर इसी तरह से इसको आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी प्राप्त कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए English लैंग्वेज का क्वेश्चन आपके सामने है। तो टोटल इसमें क्वेश्चन था 17। तो देखिए एक क्वेश्चन आराम से आप इसमें स्कोर कर सकते हैं, 12 तक क्वेश्चन आप आराम से इसमें ला सकते हैं नंबर। तो जो भी 12 से ऊपर नंबर आए हैं उनका, उनका English में अच्छा एग्ज़ाम गया है। तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद देखिए 17 क्वेश्चन के बाद फिर Quantative aptitude का 34 क्वेश्चन था। तो इसमें भी मैं समझता हूं कि 28 से 30 नंबर इसमें आसानी से लाया जा सकता है 34 में। तो इस तरह से आप देखिए क्वेश्चन लोग बनाए हैं, अच्छे बनाए हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। एक एक क्वेश्चन में करके आपको पूरा दिखाऊंगा क्वेश्चन को। तो देखिए क्वेश्चन कोई ज़्यादा टफ नहीं था, लेकिन अगर प्रैक्टिस नहीं है तो क्वेश्चन फिर आपके लिए टफ हो जाता है। तो इसमें Quantative aptitude का जैसा कि मैं बता रहा हूँ कि 34 क्वेश्चन थे, 34 क्वेश्चन थे। तो इस पर अलग से मैं कटअप का वीडियो भी बनाऊंगा। क्या आप लोग कटअप का वीडियो चाहते हैं तो कटअप का वीडियो भी मैं बना दूंगा। तो देखिए टोटल यहाँ पर 34 क्वेश्चन थे। उसके बाद देखिए इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल टेस्ट के रूप में Reasoning को पूछा था इस नाम से। तो आप देख सकते हैं Reasoning का ही क्वेश्चन है, जो कि एसएससी लेवल का क्वेश्चन है। एसएससी में इस तरह से क्वेश्चन आते हैं, तो उसी तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो आपको देखिए Reasoning अच्छा करना है तो एसएससी के जो सेट है उसको बनाइए और इस तरह के क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, तभी जो है पीएसयू के Reasoning भी, पीएसयू में मैक्सिमम जो है एसएससी लेवल का ही क्वेश्चन आता है। कुछ में आपको बैंक लेवल का आता है, जैसे कि विजाग स्टील, इस तरह से आपको। तो देखिए पेपर में दिखाने का मतलब है कि आप अगर फ्यूचर में एग्ज़ाम देंगे तो वहाँ पर ये पेपर अवेलेबल होगा यूट्यूब चैनल पे, टेलीग्राम चैनल पे, जिससे कि आप previous year paper को देख के आप अपना तैयारी भी कर सकते हैं।
तो और अदर ब्रांच का मिलेगा पेपर तो मैं आपके लिए जो है ज़रूर लेकर आऊँगा। तो अभी Electrical का आ चुका है तो Electrical का देख लीजिए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं क्वेश्चन। तो Reasoning में भी यहाँ पर तीस प्लस जो है लाने वाले स्टूडेंट लाते हैं, जो तैयारी करते हैं अच्छे से, तो आराम से इसमें नॉन टेक का अगर मैं बात करता हूँ तो पैंसठ से ऊपर नंबर आसानी से लाया जा सकता है। पचासी में पैंसठ, सत्तर, सत्तर प्लस जिनका स्कोर आ रहा है उनको जो है चांस जो है मैक्सिमम की हो जाएगा, क्योंकि अगर पीएसयू का तैयारी करते हैं तो आपका टेक्निकल भी अच्छा ही होगा ऐसा माना जाता है। तो अगर नॉन टेक में कमांड कर लेते हैं तो मैक्सिमम चांस है कि इसमें होने का चांस बन जाता है। आप देखिए डोमेन क्वेश्चन यानी कि Electrical का क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, तो इसमें पचासी क्वेश्चन थे, तो टोटल 170 क्वेश्चन। तो इसमें भी आप देख सकते हैं क्वेश्चन एक एक करके मैं आपको पूरा दिखाऊंगा ताकि आप इसको यूट्यूब चैनल पे हमेशा रहेगा, जिससे कि आप एक क्वेश्चन को आसानी से फ्यूचर में देख सकते हैं। देखिए जिनका टेक्निकल अच्छा है तो टेक्निकल में तो मैक्सिमम सत्तर प्लस ही पचासी में ले आते हैं लोग, यानी कि पैंसठ प्लस इसमें भी आसानी से लाया जा सकता है। तो यानी कि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो 130 प्लस तो आसानी से ला सकते हैं, और 170 में 130 से तो कम कट ऑफ मुझे नहीं लगता है कि जा सकता है। तो इस तरह से आप अभी कट ऑफ को एनालिसिस करके मैं अलग से वीडियो आप लोगों के लिए लाऊंगा, तो आप देख सकते हैं। तो 59 नंबर क्वेश्चन आ रहा है, 60 क्वेश्चन 61 में। अब देखिए जिनका पेपर है उन्होंने 121 नंबर लाए हैं। तो टोटल देखिए पचासी क्वेश्चन, तो क्वेश्चन कंप्लीट हुआ है। तो इस तरह से देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सो थैंक यू गाइज, इस वीडियो में इतना ही।